Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है high quality education free of cost, kindergarten से लेके क्लास 12 तक की cbse board के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज। प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, तो भाई प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और ई नोट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती है। हम करेंगे आज जो हमारा टॉपिक रहेगा कि what does diversity add to our lives. हमने क्या पढ़ रहे हैं, हमारा जो चैप्टर है वो डाइवर्सिटी का है। हमने इतना तो समझ लिया है कि डाइवर्सिटी क्या होती है, और हर डिफरेंस को डाइवर्सिटी नहीं बोलते हैं। अगर ऐसा कोई डिफरेंस है तो वो इनइक्वालिटी में भी आ जाता है। जैसे कि अगर किसी के पेरेंट पॉटर हैं तो भाई उनके बच्चे भी पॉटर बनेंगे, इस टाइप का जो कास्ट सिस्टम चीज़ें थी हमने समझी, तो वो डिफरेंस को हम डाइवर्सिटी नहीं बोलेंगे। डाइवर्सिटी मतलब धर्म से रिलेटेड हो गया, आपकी लैंग्वेज से, आपके पहनावे से, आपके खान पान से, तो वो हो जाती है डाइवर्सिटी, जिसको हम इंजॉय करते हैं, इंटरेस्ट लेते हैं। आया समझ में? तो हम ये टॉपिक स्टार्ट करेंगे कि यही जो डाइवर्सिटी है ये हमारी लाइफ में क्या ऐड करती है, क्या काम आती है, ऐसा क्या फायदा देती है, क्या नुकसान, जो भी है, इसका क्या रोल होता है हमारी जिंदगियों में, ये हम जानेंगे इस टॉपिक में। इससे पहले आप लाइक कर दीजिए जो मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और शेयर कर दीजिए अपने क्लासमेट्स को कि फिर से एक और टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, और कमेंट कर दीजिए कि yes ma'am we are ready. Start करें, चलो। जस्ट लाइक समीर 1 and Sameer 2 became friends, you might have friends who are very different from you. हमने देखा कि समीर 1 जो क्या थे, समीर 2 क्या थे, याद है किसी को कि भूल गए? कहानी खत्म और भूल गए। ये समझना जरूरी है, ये कोई इंटरटेनमेंट के लिए स्टोरी नहीं थी कि बस टाइम पास के बीच में स्टोरी है तो रीड करो और बस मजे से, नहीं, ये जो स्टोरी है ये बड़ी काम की, ये समझाती है हमें ये चीज़ें। तो जो समीर 1 है, समीर 2 है, इनके बारे में हमें जानना है। तो समीर 1 क्या थे? समीर 1 थे, स्कूल जाते थे, ठीक है, इंग्लिश बोलते थे और साथ में हिंदू थे। ये चीज़ें हम देख रहे हैं। Then just आपके रेफरेंस के लिए शॉर्ट शॉर्ट में लिख रही हूँ। समीर 2 याद आ रहा है कि भूल गए? याद आ गया कि नहीं? जिसको याद आ गया होगा उसको समझ में आ गया होगा। सेल्स देखो ये था डिफरेंस, मैंने लिख दिया अच्छे से कि समीर एक क्या था, स्कूल जाता था, इंग्लिश आती थी और हिंदू धर्म का था, ठीक है। समीर दो न्यूज़पेपर बेचते थे, हिंदी बोलते थे और क्या थे, मुस्लिम थे। आया समझ में? तो इससे क्या बताया इन्होंने कि जस्ट लाइक समीर एक, समीर दो became friends, you might have friends who are very different from you. हो सकता है इसी टाइप के फ्रेंड्स आपके हो, जैसे हो सकता है कोई अदर धर्म के आपके फ्रेंड हो, क्रिश्चियन हो सकते हैं, मुस्लिम हो सकते हैं, या अगर आप मुस्लिम है तो कोई हिंदू फ्रेंड हो सकता है, या आप क्रिश्चियन है तो कोई आपका सिख फ्रेंड हो सकता है। ऐसे ही अगर आप थोड़े स्कूल जाते हैं तो आपके आसपास में कोई ऐसे बच्चे होंगे जो स्कूल नहीं जा पाते हो तो वो आपके फ्रेंड्स हो, ठीक है। कोई आपका फ्रेंड हो जिसको इंग्लिश आती हो, आपको नहीं आती हो, आपको हिंदी आती हो, तो ऐसे भी फ्रेंड होंगे डेफिनेटली। इस टाइप का अलग अलग रिलीजन या अलग अलग बैकग्राउंड के फ्रेंड्स आपके होंगे, तो आप समझ सकते हैं कि क्या बात हो रही है। तो you have probably eaten different kinds of food in their homes. अगर ऐसी अलग अलग टाइप के अलग अलग धर्म के आपके फ्रेंड होंगे तो आपने अलग अलग टाइप की जो डिशेज उनके यहाँ खाई होगी, खाई होगी कि नहीं खाई होगी। जैसे अगर आप मराठी हैं तो भाई आपने किसी के यहाँ पूरन पोली खा ली होगी, है ना, जो मराठी लोग की बनती है ना पूरन पोली बड़ी फेमस है, वो खा ली होगी। अगर आपका कोई साउथ इंडियन फ्रेंड है तो उनके यहाँ डोसा वगैरह खाया होगा, कोई आपका पंजाबी फ्रेंड है तो छोले भटूरे खा लिए होंगे। तो ऐसे ही कर करके क्या है, अगर कोई अलग धर्म है, अलग कल्चरल बैकग्राउंड का कोई पर्सन है तो उनके यहाँ अलग अलग टाइप की वैसी डिश आपने खाई होगी। आया समझ में? तो आपने नोटिस करा होगा कि इनके अलग खाना बनता है। Then celebrated different festivals, अलग अलग फेस्टिवल सेलिब्रेट किए होंगे। अगर आपका कोई मुस्लिम फ्रेंड है तो आपने ईद देखा होगा उनका, है ना। कोई आपका क्रिश्चियन फ्रेंड है तो क्रिसमस, कोई आपका हिंदू फ्रेंड है तो होली दिवाली वगैरह आपने देखी होगी, कोई आपका जो सिख फ्रेंड है तो आपने बैसाखी वगैरह ये सब देखा होगा। तो ये क्या है, ये क्या बता रहे हैं कि अलग अलग फूड, अलग अलग आपने सेलिब्रेट जो फेस्टिवल्स है वो देखे होंगे। Then with them tried out the clothes they wear. आपने ये भी देखा होगा कि भाई इनके यहाँ तो इस टाइप के क्लोथ पहने जाते हैं। अगर आप बंगाली, आपकी कोई फ्रेंड होगी, आपने देखा होगा उनकी मम्मी तो अजीब टाइप की वाइट ऐसे पीछे से निकलने वाली बंगाली साड़ी पहनती। अगर आपकी फ्रेंड के यहाँ मतलब उसकी मम्मी बहन या उसको देखा होगा कि भाई वो तो पटियाला इस टाइप का सूट पहनती है, ऐसे पटियाला ऐसा बढ़िया सा शलवार और आप सिंपल ऐसे जीन्स टॉप, तो आपको ऐसा लगेगा कि मैं भी ऐसा पहनूँ। अगर आपको कोई क्रिश्चियन फ्रेंड है तो वो देखते होंगे थोड़ा स्कर्ट टॉप या जो है वो क्या वन पीस ऐसा पहन रहे हैं, या आपके क्रिश्चियन फ्रेंड है तो जैसे कैपरीज वगैरह पहन रहे हैं, इस टाइप का हैट वगैरह लगा रहे हैं। तो ये क्या है, ये चीज़ देख के आपको लगता है कि हाँ ये तो कितना अलग पहन रहे हैं और हम कितना अलग पहन रहे हैं, ये कितना अलग खा रहे हैं, हम कितना अलग खा रहे हैं, इनका लैंग्वेज का तरीका, इनके घर में जो चीज़ें रखी थोड़ी अलग टाइप की, इनके गॉड अलग हैं, हमारे गॉड अलग हैं। तो ये चीज़ें क्या करी होगी आपने, कुछ अलग जो है देखा होगा। और इवन उनकी बोलने का तरीका, उनकी कुछ लैंग्वेज, जैसे पंजाबी लोगों की लैंग्वेज कुछ एक दो वर्ड आपने नोटिस करे होंगे तो आपको भी आदत हो गई होगी, है ना। या अगर आप कुछ मराठी में एक दो वर्ड बोल रहे हैं तो आपका जो गुजराती फ्रेंड है उसको आ गई होगी। तो ऐसे कर करके आपने कुछ नया नया सीख लिया होगा। तो ये क्या बता रहा है, ये डाइवर्सिटी बता रहा है। तो यही बोल रहे हैं ना कि ये चीज़ें हमने नोटिस की होगी क्या कि भाई हम कैसे डिफरेंट डिफरेंट फेस्टिवल थे उनके घर में अलग अलग टाइप के खाने बन रहे हैं, उनके अलग अलग टाइप के कपड़े हैं, अलग अलग टाइप के क्लॉथ पहन रहे हैं, जैसा आप पहनते हैं उससे बहुत अलग वो पहन रहे हैं, और अलग अलग टाइप की वो लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं। तो बेसिकली हमने थोड़ा अलग अलग जो डिफरेंस है ये चीज़ों को नोटिस किया। क्या आपको आया समझ में मेरा जो समझाने का मतलब है? आया ना? कोई कंफ्यूजन, दिक्कत, डर, समस्या तो नहीं है ना? आगे बढ़ते हैं, चलो, क्योंकि हमारा जो टॉपिक है ये मत भूलना, हमारा टॉपिक है कि what does diversity add to our life। ये जो डाइवर्सिटी है जो हम पढ़ रहे हैं कि अलग अलग धर्म, अलग अलग लैंग्वेज, अलग अलग खाना पीना, पहनने का तरीका, तो ये हमारी लाइफ में क्या ऐसा ऐड कर रहा है, तो वो हम जान रहे हैं कि भाई क्या ऐड कर रहा है। You probably like reading and hearing stories, ये आगे तो नहीं बढ़ गए, हाँ ये इसका है, ठीक है। You probably like reading and hearing stories and adventures about different animals, people and even ghost. हमने साथ में क्या देखा होगा भाई, you probably like reading, hearing stories, ऐसी स्टोरी सुनी होगी, रीड करी होगी जिसमें एडवेंचर हो, जैसे अलग अलग एनिमल, पीपल और इवन घोस्ट की बात की होगी, ऐसी स्टोरीज पढ़ी है। बताओ ऐसी कौन सी कौन सी स्टोरीज किसने पढ़ी, फटाफट से कमेंट में बताओ। बड़ा अच्छा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये तो, आपका बेसिकली कह लीजिए फेवरेट क्वेश्चन है कि क्या स्टोरी पढ़ी होगी, कौन से कौन से एनिमल्स के बारे में या किसी लोगों के बारे में या घोस्ट के बारे में। Perhaps you even enjoy making up stories yourself. कई बार तो आपने खुद के ही जो बनाई हुई स्टोरीज को एंजॉय करा होगा, होता है ना। मैं भी बहुत ज़्यादा अपनी जो मन की स्टोरीज बनाती थी, अपने मन से काफ़ी सारी स्टोरीज बनाने का मुझे बड़ा शौक था, मुझे बहुत अच्छा लगता था, मैं बहुत अच्छी अच्छी स्टोरीज बना लेती थी, है ना। मैं अपने भाई बहन के साथ खेलती थी ना, तो काफ़ी ज़्यादा स्टोरीज मैं बना लेती थी। तो क्या होता था कि आप इंजॉय भी करते हो कि कोई स्टोरी अगर आप अपने मन से बना रहे हो। Many young people feel happy when they read a good story because it gives them lots of ideas to make up more stories. अगर हम यंग पीपल की बात करें तो क्या करते हैं भाई, उनको बहुत अच्छा लगता है। क्यों अच्छा लगता है कि जब वो रीड करते हैं एक अच्छी स्टोरी, क्योंकि उन्हें बहुत से आइडियाज़ मिलते हैं ताकि वो खुद से भी कोई नई नई स्टोरी बना सके। तो बोल रहे हैं ना कि perhaps you even enjoy making up stories yourself, मतलब जब आप खुद से स्टोरीज बनाते हैं तो आपको मज़ा आता है। कई बार जो आप दूसरों की बनाई हुई स्टोरीज को उनको भी इंजॉय करते हैं, क्योंकि जब आप उनकी स्टोरीज देखते हैं, उनके आइडियाज़ मिलते हैं, तो आपको अपनी तरफ से बनाने की स्टोरीज के लिए और नए नए आइडियाज़ मिलते हैं। People who write stories get their ideas from all sorts of different places, from books and real life and from their imagination. जो स्टोरी लिखते हैं ना वो बहुत इमेजिन करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि जो पब्लिक है, चाहे मूवी देखे, चाहे स्टोरी पढ़े, नॉवेल्स पढ़े, तो उसमें उनको मज़ा आता है ना, एंटरटेनिंग लगता है ना कि वाह जो राइटर ने क्या स्टोरी लिखी है, क्या सस्पेंस कायम किया, क्या एडवेंचरस स्टोरी, वाह मज़ा आ गया। तो ये सब क्या है, ये सब वो इमेजिन करते हैं, खुद इमेजिन करते हैं। कैसे इमेजिन करेंगे? चीज़ों को नोटिस करते हैं। वो नोटिस करते हैं कि दूसरों के जो डिफरेंट अलग अलग प्लेसेस को नोटिस करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग स्टोरी बनाते हैं, है ना। अलग अलग बुक्स को रीड करते हैं, उसके अकॉर्डिंग स्टोरी बनाते हैं, और जो रियल लाइफ की चीज़ें हैं उसको इमेजिन करते हैं, देखते हैं, उसके अकॉर्डिंग क्या करते हैं, स्टोरी बनाते हैं।
क्या आपको इतना समझ में आया? क्या बताना चाह रहे हैं कि पीपल जो क्या करते हैं, स्टोरीज वगैरह लिखते हैं, आइडियाज़ वगैरह लिखते हैं, तो उनको दूसरी जगह से, दूसरे मतलब बुक से, या साथ में कह लीजिए रियल लाइफ की जो उनकी खुद की इमेजिनेशन है उससे चीज़ें उनको समझ में आती, तो वो चीज़ें नोटिस करते हैं। क्या आपको इतना समझ में आया कि कैसे जो चीज़ें हमारी लाइफ में अगर हम अलग अलग चीज़ें देखेंगे, अलग अलग धर्मों को, अलग अलग खान पान, रहने की जगह, ये सब देखेंगे, सब हमें पता चलेगा, तो हम जो अपने इमेजिनेशन में भी डाल पाएंगे। तभी हम जब मूवीज़ देखते हैं तो अलग अलग टाइप की रहती है ना, क्या आपको एक टाइप की लगती? नहीं, अपने अपने इमेजिनेशन रहते हैं, अपने अपने बैकग्राउंड की मूवीज़ रहती है। आया समझ में? आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। Some may have lived in forest close to animals and chosen to write of their fights and friendships. कुछ हो सकते हैं जो फॉरेस्ट में रहते होंगे, जिनका घर आसपास जंगलों के आसपास रहता है, तो वो भाई एनिमल्स के जो अब फॉरेस्ट में रह रहे हैं तो एनिमल्स से मिलना जुलना तो हो ही जाता है, मतलब चाहे वो एनिमल से कोई फाइट की स्टोरी हो गई या एनिमल से कोई दोस्ती की स्टोरी हो गई, उस पर भी स्टोरीज होती है। आपने देखा है कि कई मूवीज़ ऐसी होती है ना जो एनिमल बेस्ड होती है, जिसमें दिखाते हैं कि एनिमल ट्रू फ्रेंड है जो है ह्यूमन का, तो हम देखते हैं कि कैसे जो या तो दिखाते हैं कि एनिमल से कैसे लड़ाई हुई तो जीत गए या एनिमल जीत गया, इस टाइप के। तो ये स्टोरीज क्या है, ये जो फॉरेस्ट में रहते हैं वो अपने अकॉर्डिंग स्टोरी लिखते हैं, क्योंकि वो अपना चीज़ें रियल लाइफ में फेस करते हैं कि भाई जो एनिमल है इनसे हमारी दोस्ती या दुश्मनी है ना, या लड़ाई हो रही है, वो हमें डरा रहा है, या हम उसको भगा रहे हैं, या हमारा अच्छा दोस्त बन गया, ये सब। Others read real accounts of kings and queens and wrote stories about love and honour. अगर कोई हो जो भाई किंग्स एंड क्वींस की स्टोरी देखते हैं, है ना, किंग्स एंड क्वींस की स्टोरी जानते हैं कि भाई राजा महाराजा रानी की क्या कहानी, इनके बारे में जाने, और क्या लिखेंगे भाई उनके बारे में स्टोरीज लिखेंगे भाई लव एंड ऑनर के बारे में, है ना, ये सब चीज़ें। तो मतलब सब अपने अपने अकॉर्डिंग अपनी अपनी स्टोरीज पढ़ते हैं। Some dipped into their own childhood memories of school and friends and wrote stories of adventure. कुछ क्या होते हैं जो भाई अपने बचपन की स्कूल और एडवेंचरस स्टोरीज लिखेंगे, भाई हमारे स्कूल टाइम पे ऐसा होता था, ऐसा रहता था, चाइल्डहुड डेज ऐसे थे, मेरा ये दोस्त था, मैं इसके यहाँ जाता था, या मैं पढ़ता नहीं था तो मम्मी मुझे डांटती थी, या मैं अच्छा था पढ़ने में तो भाई मेरी टीचर खुश होती। तो इस टाइप की जो मेमोरीज है वो सब लिख लेते थे, उनके बारे में सोचते थे और इसके रिलेटेड उनकी एडवेंचरस स्टोरीज लिखते थे। तो ये क्या बता रहे हैं कि डाइवर्सिटी क्या ऐड कर रही है, बहुत सी वैरायटी हमारी लाइफ में ऐड कर रही है। सबकी सोच अलग है, सब अपना अपने तरीके से अलग चीज़ें ऑब्जर्व कर रहे हैं, सबका अपना अपना खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है। कोई क्या कर रहा है, कोई भाई अपने अपने से जो फ्रेंड्स है, जो उनके जंगल के फ्रेंड्स है, जो एनिमल्स है उनके बारे में लिख रहा है, कोई लिख रहा है भाई क्वीन किंग एंड क्वीन के बारे में, कोई एडवेंचरस स्टोरी के बारे में लिख रहा है, कोई खुद की चाइल्डहुड डेज के बारे में लिख रहा है। तो ये सब क्या है, ये बता रहा है वैरायटी कि भाई आपकी सोच सब कुछ कितनी ज़्यादा अलग है। Imagine if all the storytellers and writers that you have heard and read so far were forced to live in a place where all people wore the same two colors, red and white, ate the same food, maybe potatoes, Took care of the same two animals. For example, the deer and the cat, and to entertain themselves played snakes and ladders. अब अभी समझ लीजिए, अगर आप इमेजिन कर रहे हैं कि आपने इतने सारे स्टोरी टेलर्स के बारे में पढ़ा अभी, है ना, हमने जाना कि भाई कोई अपने बचपन के बारे में लिख रहा है, कोई राजा महाराजा के बारे में लिख रहा है, रानी के बारे में लिख रहा है, कोई जो है अपने फॉरेस्ट एरिया में अगर किसी एनिमल के बारे में उससे फ्रेंडशिप और फाइट के बारे में लिख रहा है, तो ये सब क्या बता रहा है। अगर मान लो ये सब अलग अलग जगह ना रहे, अगर सब एक ही जगह रहें, अगर सब फॉरेस्ट में ही रहे, तो वो सेम टाइप की चीज़ें नहीं लिखेंगे। तो इसलिए बोल रहे हैं कि imagine if all the storytellers and writers that you have heard and read so far forced to live in a place where all people wore the same two colors cloth, red and white, red and white. मतलब आप सोचिए अगर इन स्टोरी टेलर्स को जो स्टोरी लिख रहे हैं, बता रहे हैं, वो अगर उनको एक ही जगह रख दें, सब सारे स्टोरी टेलर को एक जगह रख दें जहाँ पे सिर्फ लोग रेड एंड कौन सा वाइट कलर के ड्रेस पहन रहे हैं और एक ही टाइप का फूड खा रहे हैं, एक ही टाइप का फूड खा रहे हैं, जैसे potato. Took care of the same two animals, और सेम ही एक दो एनिमल्स का ध्यान दे रहे हैं, जैसे कौन से एनिमल, जैसे डियर हो गया, कैट हो गया, और खुद को मतलब डियर और कैट रख रहे हैं और साथ में खुद को मतलब एंटरटेन करने के लिए बोर ना हो तो भाई स्नेक्स और लैडर, मतलब बेसिकली कि सारे स्टोरी टेलर्स को रख दो और वो सेम चीज़ कर रहे हैं। अगर आप सारे फ्रेंड्स से आपको सेम ही चीज़ करवा रहे हैं तो आप क्या सेम नहीं करोगे? अगर अलग अलग जगह से आओगे तो अपने अलग अलग एक्सपीरियंस बताओगे, है ना। आप जो स्टोरी सुनते हो अलग अलग, किसी ने कुछ स्टोरी लिखी, किसी ने सस्पेंस की लिखी, किसी ने घोस्ट वाली लिखी, किसी ने फनी लिखी, किसी ने थोड़ी सैड लिख दी, किसी ने इमोशनल लिख दी, तो ये सब क्या है, अपने अपने बैकग्राउंड के हिसाब से वो लिख रहे हैं, अपनी अपनी जो उनकी नॉलेज है, जो उन्होंने देखा है उसके अकॉर्डिंग लिख रहे हैं। अब सबको एक जगह रख दो कि जहाँ पे सब रेड एंड वाइट कलर के कपड़े पहन रहे हैं, पटेटोज ही खा रहे हैं, साथ में डियर एंड कैट ही पाल रखी और स्नेक लैडर एक ही टाइप का गेम खेल रहे हैं, तो क्या सब एक जैसा नहीं हो जाएगा? फिर सब अपनी कहानियों में एक जैसी कहानी आएंगी, सबके लोग रेड एंड वाइट कपड़े पहनते थे, पटेटोज खाते थे, सबकी स्टोरीज बोरिंग, एक जैसी स्टोरी हो जाएगी। हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? हो जाएगी ना, अगर एक साथ रख रहे हैं, रह रहे हैं तो एक जैसी स्टोरी हो जाएगी। इमेज आपके रेफरेंस के लिए लगाई हुई है, अभी देखेंगे। डाइवर्सिटी इन इंडिया, तो बेसिकली हमने जो समझा, आपकी जो रेफरेंस के मैंने इमेज लगाई थी, तो ये चीज़ें जो आपके बुक में भी है, तो ये क्या बता रही है, ये बता रही है कि क्या ज़रूरी है, डाइवर्सिटी क्या ऐड करती है हमारी लाइफ में। जो डाइवर्सिटी वो हमारी लाइफ में ये ऐड करती है कि अगर अलग अलग जगह से आएंगे, अलग अलग जगह बैकग्राउंड से रहेंगे, अलग अलग जगह से रहकर आएंगे, अलग अलग नॉलेज होगा, अलग अलग लैंग्वेज होगी, तो हमें भी तो वैरायटी मिलेगी ना, तो हम उसे एंजॉय कर पाएंगे, उसमें इंटरेस्ट ले पाएंगे। अगर एक जैसा हो जाए कि सब रेड एंड वाइट कलर के कपड़े पहन रहे हैं तो स्टोरी में भी वही, सब पटेटोज खा रहे हैं तो स्टोरी में भी वही, अगर आप अपने फ्रेंड के यहाँ जा रहे हैं तो वो भी पटेटो खा रहा है, आपके यहाँ भी पटेटो बन रहा है, तो क्या अलग हो जाएगा? मज़ा आएगा? नहीं मज़ा आएगा, बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा, कुछ नया सीखने को ही नहीं मिलेगा, बोरिंग सा होगा। तो इसीलिए डाइवर्सिटी बहुत अच्छी होती है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ें हमारी लाइफ में ऐड करती है कि अलग अलग चीज़ें हमें सीखने को, देखने को, सुनने को और पढ़ने को मिलती है। आया समझ में? लाइक करा अभी तक, फटाफट से लाइक कर दो, लाइक करना भूल जाते हो आप लोग, क्या आप लोगों ने लाइक कर दिया अभी तक? लाइक करो धड़ाधड़ से फटाफट से। चलो आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। अब क्या है डाइवर्सिटी इंडिया, ये समझते हैं। India is a country of many diversity, ये हमें बहुत अच्छे से पता है। ये देखिए डाइवर्सिटी, ये देखिए अलग अलग डांस है, है ना, अलग अलग जो प्रोफेशन है, अलग अलग टाइप के जो है यहाँ मॉन्यूमेंट्स ये सब बने हुए हैं। ये देखिए ये कब कुतुब मीनार है, यहाँ पे जो है वो है ताजमहल है, यहाँ पे कोई अलग टाइप के डांस वाली लेडी है, अलग टाइप की, यहाँ पे अलग टाइप का डांस है। तो वैरायटी है, डाइवर्सिटी है। ऐसा नहीं कि एक ही टाइप के डांस वाले लोग दिख रहे हैं कि जब हर कोई कथक कर रहा है या बिल्कुल क्लासिकल वही डांस कर रहा है, है ना। सबका अपना अपना डांस फॉर्म है, अलग अलग टाइप के डांस वाले लोग हैं, अलग अलग टाइप के सोच वाले लोग हैं, धर्म वाले लोग हैं। आया समझ में? तो क्या बता रहे हैं, India is a country of many diversities. बिल्कुल इंडिया में मुस्लिम धर्म के लोग भी हैं, हिंदू धर्म के लोग भी हैं, पंजाबी भी हैं, सिख भी हैं। मतलब अगर हिंदू धर्म की बात करें तो उसमें भी अलग अलग कास्ट, अलग अलग वो वाले लोग, जैसे गुजराती हो गए, मराठी हो गए, पंजाबी हो गए, महाराष्ट्री हो गए, साउथ इंडियन लोग हो गए। तो ये सब क्या है, वैरायटी बता रहा है। तो डाइवर्सिटी के लोग हैं अलग अलग, मतलब बहुत सारे वैरायटी के लोग हैं कि नहीं, तो इसीलिए मैनी डाइवर्सिटी के लोग इंडिया में हैं। अच्छी बात है। We speak different languages, और हम क्या करते हैं, अलग अलग लैंग्वेज भी बोलते हैं। आप स्कूल में ही देख लीजिए, क्या आपके अगर 10 स्टूडेंट की भी क्लास हो, फॉर एग्जाम्पल सिर्फ 10 लोगों की भी क्लास हो, तो 10 लोग सेम बोले, 10 लोगों के घर में सेम चीज़ होती है, हो ही नहीं सकता। हो सकता है 2-3 लोगों से आपका मैच कर जाए कि जैसा आपके यहाँ खाना पीना होता है, लैंग्वेज होती है, बिल्कुल एग्जैक्टली मैच हो जाए, बट बाकियों से not possible. तो क्या हो जाएगा, अलग अलग डाइवर्सिटी है। We speak different languages, have various types of food, अलग अलग टाइप के खाना खाते हैं, जैसे पंजाबी मैंने बताया छोले भटूरे, गुजराती हो गए ढोकला वगैरह बना रहे हैं, है ना, और साउथ इंडियन हो गए डोसा वगैरह बना रहे हैं। तो ये सब क्या है, ये सब क्या बता रहे हैं भाई, ये बता रहे हैं कि वेरियस टाइप के फूड्स हैं, सेलिब्रेट करते हैं अलग टाइप के फेस्टिवल, ईद, दिवाली, होली, है ना, साथ में हमने क्या बना दिया, क्रिसमस बना दिया, बैसाखी बना दी, तो हम अलग अलग टाइप के फेस्टिवल एंजॉय करते हैं, अच्छी बात है। और अलग अलग रिलीजन को प्रैक्टिस करते हैं। प्रैक्टिस ऐसे मतलब कोई हिंदू है तो पूजा करेगा, मंदिर जाएगा, कोई मुस्लिम है तो भाई नमाज पढ़ेगा, मस्जिद जाएगा, कोई क्रिश्चियन है तो प्रेयर करेगा, चर्च जाएगा, कोई गुरुद्वारे जाएगा। तो ये सब क्या है, अलग अलग लैंग्वेज बोल रहे हैं, अलग अलग फूड खा रहे हैं, अलग अलग क्या है हमारा फेस्टिवल भी है, हम अपने अलग अलग रिलीजन को प्रैक्टिस कर रहे हैं। ये क्या बता रहे हैं कि भाई इंडिया में वेराइटी है, डाइवर्सिटी है, है कि नहीं, है कि नहीं? फटाफट से बता दो मुझे अभी के अभी कमेंट में करो कि भाई इंडिया में डाइवर्सिटी है कि नहीं, है ना। चलो, but actually if you think about it, we do many things that are similar except that we do them in different ways. अगर हम एक्चुअली में ध्यान दें तो इस चीज़ पे ध्यान दें कि if you think about it, अगर हम इसके बारे में सोचें तो क्या है कि we do many things that are similar except that we do them in different ways. मतलब कुछ कुछ चीज़ें क्या होती हैं, बहुत सी चीज़ें सिमिलर होती है, बहुत सी चीज़ें सेम लगेगी, बट ये क्या है, हम उन्हें अलग तरीके से करते हैं। चीज़ें सिमिलर होगी बट उनको करने का तरीका अलग होता है, काम करने का तरीका अलग होता है। हो सकता है अगर आपको बोले कि आपको मार्केट जाके, मतलब जस्ट आपके रेफरेंस के लिए एग्जांपल दे रही हूँ, अगर आपको बोले मार्केट जाके आप क्या करें, ये जो फ्रूट लेकर आए, तो आप क्या करेंगे, अगर कोई शॉर्टकट है उस रास्ते से जाएगा, किसी को अगर कोई अदर रास्ते पता है उससे जाएगा, कोई किसी को कोई मेन रास्ता पता है उससे जाएगा। तो अलग अलग आपने तरीके अपनाए। तो जस्ट रेफरेंस के लिए समझा रही हूँ कि क्या होता है, कई चीज़ें हम सेम तरीके से करते हैं, मतलब चीज़ें सेम होती, सिमिलर होती है, बट क्या होता है उनको करने का तरीका, उसको एक्शन में लाने का तरीका कई बार अलग अलग हो जाता है। आया समझ में? तो क्या बात हो रही है, हम डाइवर्सिटी की बात करें कि इंडिया क्या हमारी डाइवर्स कंट्री है, अलग अलग धर्म, अलग अलग कास्ट, अलग अलग खाने पीने पहनने वाले और अपने रिलीजियस प्रैक्टिस परफॉर्म करने वाले लोग हैं। हम अगर ये देखें कि चीज़ें सिमिलर होती है बट उनको करने का कई बार तरीका भी अलग अलग होता है। आया समझ में? आगे बढ़े, चलिए।
सो इसी के साथ आपका ये जो टॉपिक है एंड होता है। I hope आपको जो डाइवर्सिटी भाई हमारी लाइफ में क्या ऐड करती है, क्यों इंपॉर्टेंट होती है, समझ में आया होगा। क्यों इंपॉर्टेंट होती है मैंने बहुत अच्छे से समझा है आपको। क्या करती है भाई, आपको वैरायटी ऑफ थिंग्स देखने को मिलती है। अगर आप एक जैसी चीज़, एक जैसी स्टोरी पढ़ोगे तो क्या बोर नहीं होगे? अगर स्टोरी टेलर जो राइटर है उनको एक ही जगह छोड़ दिया जाए कि भाई जा रेड वाइट कलर के कपड़े पहनते हैं, पोटेटोज खाते हैं, एक ही टाइप के एनिमल पालते हैं, एक दो टाइप के, तो क्या बोरियत नहीं होगा? तो वो भी अपनी स्टोरी में वही नहीं डालेंगे। तो डाइवर्सिटी क्या बताती है, इंटरेस्टिंग, हमारे लिए एक इंटरेस्ट की चीज़ है, फन लविंग है, हमें नई चीज़ सीखने को मिलती है, देखने को मिलती है, ऑब्जर्व करने को मिलती है, वैरायटी होती है तो हमें एक्साइटमेंट भी होती है, क्यूरियोसिटी भी होती है, तो इसलिए डाइवर्सिटी हमारे लिए ज़रूरी है। और इंडिया क्या है, मतलब हमारे लिए एक अच्छी चीज़ ऐड करती है हमारी लाइफ में। और इंडिया क्या है, इंडिया एक डाइवर्स कंट्री है जहाँ पे हमें अलग धर्म, अलग खाने पीने वाले लोग, पहनने ओढ़ने वाले लोग, बोलने वाले लोग, अलग अलग लैंग्वेज देखने को मिलते हैं। आपने भी अपने स्कूल में देखा होगा, अपने आसपास में देखा होगा बहुत अच्छे से। इसी के साथ ये टॉपिक एंड होता है। हम मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में। अगर आप और भी लेक्चर्स की वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप magnet brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पे देख सकते हैं। ई नोट्स और ई बुक्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये भाई हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board है, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths crash course, spoken English courses आपको 100% फ्री और अच्छी उत्तम क्वालिटी में अवेलेबल हैं। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। टेंशन बिल्कुल भी नहीं रहना है, चीज़ों को बहुत अच्छे से हम समझेंगे और मैंने अभी आधा समझा भी दिया है क्योंकि भाई ये डाइवर्सिटी का मामला है तो कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए। मिलेंगे हम नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much for watching.